हेलो मेरे प्यारे साथियों, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं MP Police Constable 2022 की cut off के बारे में और यहाँ पे मैं आपको एक्सपेक्टेड cut off बताने वाला हूँ कि आपकी कितनी cut off रह सकती है और अगर आपके इतने नंबर आ रहे हैं तो आपको फिजिकल की तैयारी करनी चाहिए। तो एक आपको बहुत ही अच्छा आइडिया यहाँ से मिल जाएगा कि अगर लगभग आपके इतने नंबर आए तो आ रहे हैं तो डेफिनेटली आपके सिलेक्शन होने के चांसेस भी अच्छे खासे रहेंगे। तो वीडियो को अंत तक जरूर देखें ताकि आपको पूरी चीज़ें एकदम से समझ में आ जाएं। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक शेयर करके चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि इन फ्यूचर आने वाली हर एक अपडेट रेगुलर आप सभी को सबसे पहले मिलती रहे।
यहाँ पे आप सभी को बता दें कि अगर आप यूपी पुलिस कांस्टेबल की तैयारी कर रहे हैं तो आप सभी को यहाँ पे मैं यूपी पुलिस कांस्टेबल के लिए बेस्ट बुक बता देता हूँ, जो कि आपकी चक्षु पब्लिकेशन की बेस्ट बुक यहाँ पे आप सभी को मिलती है, जो कि कंप्लीट स्टडी गाइड है। तो इस बुक को आप परचेज कर सकते हैं और अपनी यूपी पुलिस कांस्टेबल की तैयारी कर सकते हैं। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी आप सभी को लिंक दिया गया है, इसे ऑफलाइन ऑनलाइन दोनों ही तरीके से आप सभी परचेज कर सकते हैं। साथ ही में इनकी प्रैक्टिस सेट और सॉल्व पेपर भी आते हैं, उसे भी आप परचेज कर सकते हैं। लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है।
तो देखिए फर्स्ट ऑफ ऑल तो यहाँ पे बात कर लेते हैं। तो सबसे पहले आप सभी को बता दें कि हम कंपैरिजन नहीं करेंगे 2017 की भर्ती आप सभी को पता है और 2022 की भर्ती, इन दोनों का कोई भी मैं यहाँ पे कंपैरिजन नहीं करने वाला हूँ। रीजन आप सभी को पता ही है कि 2017 की भर्ती और 2022 की भर्ती में काफी डिफरेंस है। सबसे फर्स्ट ऑफ ऑल तो मैं बात करूं तो सबसे पहली बात तो आपकी वैकेंसी का डिफरेंस है। उसके बाद अगर हम बात करें तो 2017 से 2022 तक पांच साल का जो गैप रहा है उसमें कंपटीशन का लेवल एकदम से चेंज हो गया है, तो बहुत सारी चीजें बदल गई हैं, इसलिए हम कंपैरिजन नहीं कर सकते 2017 और 2022 को। तो ये चीज क्लियर हो जाती है क्योंकि 2017 में अगर हम बात करें तो 12,828 आपकी वैकेंसी थी और अभी हम बात करें 2022 में तो टोटल आपकी 4000 वैकेंसी है। तो ऐसे में आप समझ सकते हैं कि कंपटीशन में कितना ज्यादा वेरिएशन हो सकता है। अब इसी चीज को लेते हुए मैं आप सभी को यहाँ पे पूरा एग्जैक्ट आप सभी को बताने वाला हूं। तो चलिए समझ लेते हैं कि फर्स्ट ऑफ ऑल यहाँ पे बात करूंगा मैं मेल कैंडिडेट में जनरल कैटेगरी में। तो मेल कैंडिडेट के लिए जनरल कैटेगरी में आपके अगर इतने नंबर हैं तो आप अपनी तैयारी कर सकते हैं। नॉर्मलाइजेशन के बाद मैं आपको नंबर बता रहा हूं क्योंकि देखिए नॉर्मलाइजेशन होना है तो नॉर्मलाइजेशन में आपके नंबर इंक्रीज होंगे और इंक्रीज के लिए भी मैं आप सभी को क्लियर कर देता हूं कि कम से कम आठ से आप दस नंबर तक मान के चल सकते हैं कि आपके आठ से दस नंबर तक इंक्रीज हो सकते हैं। सभी के नहीं होंगे लेकिन कुछ कैंडिडेट के भी ऐसे होंगे जो कि आठ से दस नंबर तक इंक्रीज हो जाएंगे। तो जो आपको मैं cut off बताने वाला हूं उससे आप अपने आठ से दस नंबर अगर आपके कम भी आ रहे हैं तो आप अपने आप को उसमें मान सकते हैं कि आपका सिलेक्शन हो सकता है, क्योंकि नंबर जो नॉर्मलाइजेशन होगा उसका तो आपको पता चलेगा जब आपका फिजिकल हो जाएगा। फिजिकल के बाद जब आपके नंबर शो किए जाएंगे तो ये आपको पता चल पाएगा कि नॉर्मलाइजेशन के बाद कितने आपके नंबर इंक्रीज हुए। तो अभी का तो आपको पता ही है। तो चलिए यहाँ पे बात कर लेते हैं। तो सबसे पहले मैं यहाँ, यहाँ पे बात करूंगा आपकी जनरल कैटेगरी की। तो अगर जनरल कैटेगरी में अगर आपके नंबर हैं 70 से 72, अगर 70 से 72 नंबर है विद नॉर्मलाइजेशन मैं आपको बता रहा हूं और पहले ही क्लियर कर रहा हूं कि अगर मान के चलिए 8 से 10 नंबर इसमें आपके कम है, जैसे कि मान के चलिए हो सकता है इस 70 से 72 वाले में 65, 62 इन दोनों कैंडिडेट का भी सिलेक्शन हो सकता है, 66 वाले का भी हो सकता है, हो सकता है 66 वाले को 6 नंबर का नॉर्मलाइजेशन मिल जाए या 62 वाले को 8 नंबर का नॉर्मलाइजेशन मिल जाए। तो इसी के अकॉर्डिंग मैं आप सभी को बता रहा हूँ कि आप इसमें यह भी मान के चलिएगा कि नॉर्मलाइजेशन में मैं ऐड करके आपको बता रहा हूँ। तो 70 से 72 अगर आपके जनरल कैटेगरी में मेल कैंडिडेट के आते हैं तो निश्चित रूप से आपको अपने फिजिकल की तैयारी करनी चाहिए। नो डाउट आपको कुछ भी ना सोचते हुए सिर्फ आप अपने फिजिकल की तरफ फोकस करें। अब देखिए वहीं पे बात कर लेता हूं फीमेल की, तो फीमेल के लिए मैं आपको क्लियर कर दूं, अगर आपके 50 प्लस नंबर हैं तो निश्चित तौर पे आपको अपनी तैयारी रखनी चाहिए, क्योंकि देखो मैं 2017 से कंपैरिजन नहीं करना चाहता, लेकिन फिर भी आप सभी को बता दें कि 2017 की अगर मैं बात करूं तो cut off जो लगभग लगभग cut off में 30 नंबर का गैप रहा था 2017 में, तो आप समझ सकते हैं यहाँ पे लगभग मैंने 20 नंबर का गैप रखा है। तो अगर आप कितने नंबर आ रहे हैं तो निश्चित रूप से आप अपनी तैयारी करें, इसमें भी 4-6 नंबर अगर कम आ रहे हैं तब भी आपको अपने फिजिकल की तैयारी रखनी चाहिए। अब उसके बाद जो बात आती है वो आती है ओबीसी कैटेगरी में मेल कैंडिडेट की, तो 68 से अगर 70 नंबर अगर आपके ओबीसी कैटेगरी में अगर आपके नंबर आ रहे हैं तो आपको अपनी तैयारी एकदम से बढ़िया तरीके से शुरू कर देनी चाहिए। नो डाउट आपका यहाँ पे सिलेक्शन होने के पूरे पूरे चांसेस हैं विद नॉर्मलाइजेशन। याद रखिएगा, बार बार मुझे रिपीट ना करना पड़े। अब ओबीसी में वहीं पे फीमेल की बात करूं तो कम से कम आपकी बात करें तो 60 प्लस नंबर यहाँ पे आपके होने चाहिए फीमेल कैंडिडेट के ओबीसी कैटेगरी में, तभी जाके आपको कुछ चांस मिल सकता है, क्योंकि ओबीसी कैटेगरी की cut off भी हाई जाती है फीमेल की जनरल कैटेगरी के कंपैरिजन में। अब बात आ जाती है ईडब्ल्यूएस कैटेगरी की, तो ईडब्ल्यूएस कैटेगरी की बात करूं तो 67 से लेकर अगर आपके 69 नंबर तक अगर आपके बन रहे हैं ईडब्ल्यूएस कैटेगरी में मेल कैंडिडेट के, तो आपको अपने फिजिकल की तैयारी करनी चाहिए। वहीं पे ईडब्ल्यूएस कैटेगरी में अगर मैं बात करूं तो लगभग आपके यहाँ पे 60 के अप्रोक्स अगर आपके नंबर हैं तो एक दो नंबर कम मान सकते हैं, क्योंकि ईडब्ल्यूएस कैटेगरी में देखने को मिल रहा है कि फीमेल के नंबर बहुत ज़्यादा हाई नहीं है, तो इसलिए मुझे लगता है कि 60 नंबर तक आराम से आपका ईडब्ल्यूएस कैटेगरी में फाइनल सिलेक्शन भी हो सकता है। अब इसके बाद बात आ जाती है आपकी एससी कैटेगरी में, तो एससी कैटेगरी में अगर मैं बात करूं तो 62 से लेके अगर 65 नंबर तक अगर आपके एससी कैटेगरी में बन रहे हैं तो निश्चित रूप से आपको अपनी तैयारी करनी चाहिए मेल कैंडिडेट को। वहीं पे मैं बात करूंगा कि आपके एससी कैटेगरी में, तो एससी कैटेगरी में बात करें तो 58 से लेके लगभग 60 नंबर तक अगर आपके एससी कैटेगरी में फीमेल कैंडिडेट के हैं तो आपको अपनी तैयारी करनी चाहिए फिजिकल के लिए, निश्चित रूप से आपका सिलेक्शन हो सकता है। अब बात कर लेते हैं एसटी कैटेगरी की, तो एससी एसटी कैटेगरी की अगर मैं आप सभी को बता दूं तो एसटी कैटेगरी के लिए 58 से लेकर 60 नंबर तक अगर आपके हैं तो आपको अपनी तैयारी रखनी चाहिए। वहीं पे अगर मैं बात करूं फीमेल कैंडिडेट के लिए, तो फीमेल कैंडिडेट के लिए अगर 55 प्लस अगर आपके नंबर हैं तो आपको फीमेल कैटेगरी में रहते हुए अपने फिजिकल की तैयारी करनी चाहिए। लगभग यही आपकी cut off रहने वाली है जो मैंने आपको एनालिसिस करके बताया, एकदम एग्जैक्ट है। देखो 2017 2022 में बहुत बड़ा अंतर है, नंबर ऑफ वैकेंसी का भी डिफरेंस है। देखो ये cut off प्लस माइनस दो नंबर रह सकती है। नॉर्मलाइजेशन का एक सबसे बड़ा रोल है और नॉर्मलाइजेशन में किसके नंबर इंक्रीज होंगे, किसके डिक्रीज होंगे। हालांकि नंबर डिक्रीज होने के कम चांसेस हैं, इंक्रीज होने के ज़्यादा चांसेस हैं। बस यही रहता है कि किसी को एक नंबर मिला और किसी को मिल गए आठ नंबर, तो ये बहुत ज़्यादा वेरिएशन बना देता है, ये बहुत ज़्यादा गैप बनाता है। तो इसी के ऊपर आपका डिपेंड करेगा, ये लक के ऊपर डिपेंड है कि भाई किसकी शिफ्ट ज़्यादा टफ थी, किसको नॉर्मलाइजेशन में ज़्यादा बेनिफिट मिलता है, किसके नंबर ऑफ कैंडिडेट के एवरेज मार्क्स ज़्यादा आ रहे हैं, किसी के कम आ रहे हैं, तो वो चीज़ें सब मैटर करेंगी। लेकिन अगर आपके इतने नंबर हैं जो मैंने आपको कट ऑफ बताई, इसके अकॉर्डिंग आप अपनी फिजिकल की तैयारी जरूर रखें। ऐसा ना हो कि आप फिजिकल के इंतजार में बैठे रहें कि जब रिजल्ट आएगा उसके बाद हम फिजिकल की तैयारी करेंगे और आप फिजिकल में फेल हो जाएं। तो आप सभी को सजेस्ट करूंगा कि अभी से अपने फिजिकल की तैयारी शुरू कर दें। डेफिनेटली आपका इतने नंबर पर फिजिकल के लिए क्वालिफाई हो जाएगा। आगे के लिए जो होगा वो आप सभी को खुद पता चल जाएगा, क्योंकि आपके जो नॉर्मलाइजेशन वाले नंबर होंगे वो आपको शो कर दिए जाएंगे। तो उम्मीद करता हूं कि वीडियो आप सभी को जरूर पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक शेयर करके चैनल को सब्सक्राइब कर लें, ताकि इन फ्यूचर आने वाली हर एक अपडेट रेगुलर आप सभी को सबसे पहले मिलती रहे। प्यारे साथियों, फिलहाल के लिए बस इतना ही। So thank you for watching. जय हिंद, जय भारत।